Hello friends, मेरा नाम है रवि, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपके लिए थोड़ी हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप जो यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हैं उसे आपको किस तरीके से चेक करना है कि आपको ये पता चल जाए कि आपके वीडियो को ज़्यादातर कौन लोग देख रहे हैं, यानी Male, Female और चाइल्ड। तो क्या करना है, कैसे करना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कोपा एक्ट के ज़रिए ज़्यादातर यूट्यूबर जो कि है परेशान है कि क्या हमें मेड फॉर किड्स करना चाहिए या not made for kids करना चाहिए, या तो यूट्यूब के मशीन लर्निंग सिस्टम पर ही हमें छोड़ देना चाहिए। तो मैं आपको ये बात बता दूं कि अगर आप यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको सबसे पहले अपना जो टाइटल है वो डिसाइड करना चाहिए कि क्या आपका वीडियो का जो टाइटल है वो मेड फॉर किड्स है या not made for kids. ये टाइटल के ज़रिए ज़्यादातर आपको समझ में आ जाएगा कि क्या मेरा टाइटल बच्चों से संबंधित तो नहीं है, या बच्चों से संबंधित नहीं है तो not made for kid के अंतर्गत आ जाएगा। अगर बच्चों से संबंधित है तो आपको मेड फॉर किड्स करना ही होगा, क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो जो यूट्यूब का मशीन लर्निंग सिस्टम है वो ऑटोमेटिकली कर लेगा। तो ज़्यादातर अगर आपके video not made for kids हैं और उसमें से एक या दो भी वीडियो ऐसे हैं जो कि किड्स के संबंधित में हैं, तो आप उन्हें या तो डिलीट कर दें या वहाँ से हटा दें, ठीक है। तब आप जाकर आप अपने पूरे चैनल को not made for kids के लिए लागू कर सकते हैं या उस ऑप्शन को आप ले सकते हैं not made for kids, ठीक है। तो अगर आप इन सब की जानकारी देखना चाहते हैं कि आपकी वीडियो को कौन लोग ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, मेल पर्सन, फीमेल पर्सन या चाइल्ड, कितने बच्चे आपकी वीडियो को ज़्यादातर देखते हैं या कितने आदमी कितनी औरत आपकी वीडियो को ज़्यादा देखते हैं, तो ये सब आप खुद भी चेक कर सकते हैं अपने खुद के यूट्यूब पर। तो मैं अभी आपको हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिखाने वाला हूँ कि क्या करना है, कैसे चेक करना है। तो अगर आपका चैनल बच्चों के लिए काम करता है तो आपको मेड फॉर किड्स ही करना होगा। इससे आपका क्या होगा कि जनवरी से आपके जो वीडियोस रहेंगे उस पर से कमेंट सेक्शन हटा दिया जाएगा, कमेंट लागू नहीं होगा। इसके बाद एंड स्क्रीन का आप उपयोग नहीं कर सकते, एड्स कम हो जाएंगे। आपका एड्स कम होगा तो जाहिर सी बात है रेवेन्यू कम होगा, ठीक है, अर्निंग भी कम होगी। तो अगर आपके चैनल पर ज़्यादा video not made for kids हैं और एक या दो भी किड्स के रिलेटेड है तो उसे आप डिलीट कर दीजिए ताकि आपका चैनल बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। तब आप not made for kids का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको अपने वीडियोस की पूरी डिटेल्स किस तरीके से चेक करना है कि आपके वीडियो को कौन ज़्यादा देख रहा है, ये आप खुद भी चेक कर सकते हैं। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको बता देते हैं कि किस तरीके से इसे चेक किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब हम आपको बता दें कि आपको किस तरीके से चेक करना है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो सबसे पहले आपको अपने चैनल पर लॉगिन होना होगा। मैं यहाँ पर ऑलरेडी लॉगिन हूँ, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैंने यहाँ पहले पर लॉगिन करके रखा। आगे अगर आपको बढ़ना है तो अगली स्टेप होगी, आपको जाना होगा हमारे चैनल पर, यानी आपके चैनल पर। ये देखिए your channel लिखा है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ये का सब काम आप मोबाइल में भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप डेस्कटॉप का ही यूज़ करें। इसके बाद आप यहाँ देखिए यूट्यूब स्टूडियो जो कि अभी अपडेट हुआ है, यहाँ पर आपको करना है क्लिक।
इसके बाद आपको अगली स्टेप करनी होगी। तो यहाँ पर जो हमारे YouTube studio beta का जो नया डैशबोर्ड है वो आपको शो होगा। यहाँ पर आपको जो भी है सारी जानकारी आपके यहाँ पर शो होती रहेगी। तो अगली स्टेप आपकी होगी कि आपको करना होगा एनालिटिक्स पर क्लिक, जो हमने अभी किया। देखिए ये मैंने एनालिटिक्स पर क्लिक किया। यहाँ पर आपको अपने जो वीडियोस पर होने वाली सारी हरकतें आपको यहाँ पर शो की जाएगी। मेन बात टारगेट पर अगर आते हैं कि आपकी वीडियो को ज़्यादातर कौन देखना पसंद करता है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर देखिए ऑडियंस लिखा हुआ है, ऑडियंस पर आपको क्लिक करना है। मैंने क्लिक किया, ठीक है। यहाँ आपको नीचे आना है, यहाँ नीचे आपको सारी जानकारी दी जाएगी, ठीक है। ये देखिए अगर आप जेंडर वाइज देखना चाहते हैं, मेल कितने हैं तो 87.3%, फीमेल कितने हैं तो 12.7%। अगर आप एज वाइज देखना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर भी आपको शो होगा। ये देखिए ग्राफ देखना चाहते हैं तो ग्राफ में सबसे ज़्यादा समझ में आता है। ये देखिए सी मोर पर क्लिक करेंगे आपको ग्राफ शो हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर मेरा मेल का जो परसेंटेज है 87.3% है जो कि सबसे अधिक है, और फीमेल का 12.7, ठीक है। ये मेरा जो ग्राफ है वो मेल और फीमेल वाइज है। अगर हम एज वाइज देखना चाहें तो यहाँ पर देखिए व्यूअर एज, यहाँ पर हमने क्लिक किया, ये देखिए यहाँ पर अब मुझे एज शो हो रही है। अगर मेरे वीडियो को सबसे ज़्यादा देखना पसंद करते हैं तो 18 से 24 साल के लोग, ठीक है। दूसरे नंबर पर आता है 13 से 17 साल के लोग, तीसरे नंबर पर आता है 25 से 34 साल के लोग, ये भी अच्छा परसेंटेज है। इसके बाद सबसे कम देखते हैं 35 से 44 साल के, मतलब देखते हैं, ये बहुत बड़ी बात है कि इतनी उम्र के लोग हमारे वीडियोस को देखना पसंद करते हैं। तो इसके ज़रिए आप सारा कंट्रोल कर सकते हैं अपनी अगली वीडियोस को बनाने में कि यार मेरी वीडियोस को किस तरीके के लोग ज़्यादा देखना पसंद कर सकते हैं। तो उस एज के मुताबिक अगर आप वीडियो का टॉपिक या टाइटल रखेंगे तो आपका वीडियो ट्रैफिक है जो कि ये 56.8% है, ये और भी बढ़ेगा। मेरा मैं परसेंटेज बता रहा हूँ, अगर आपका कम हो तो आप इसे बढ़ाने में खुद की ही हेल्प कीजिए। अगर आप देखिए यहाँ से 13 साल से कम उम्र के बच्चे नहीं होना चाहिए यूट्यूब के अंतर्गत, अभी जो लागू हुआ है 13 साल से कम के बच्चे भी यूट्यूब नहीं यूज़ कर सकते हैं, ये यूट्यूब ने लागू किया है। तो आपको अपनी वीडियो पर कंट्रोल करने के लिए इस ग्राफ को एक बार देखना और समझना चाहिए कि यार मैं किस तरीके से अपनी वीडियोस पर कंट्रोल कर सकता हूँ, किस तरीके की वीडियो मुझे ज़्यादा बनानी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा किस टॉपिक और टाइटल पर मुझे वीडियो बनानी चाहिए। तो ये ग्राफ आपको समझ आ ही गया होगा, ठीक है। यहाँ से और भी जानकारी आप ले सकते हैं, video traffic source, geography, viewer age, viewer gender, revenue source, subscription status, subscription source, more में अगर देखते हैं तो आपको इतने सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जो कि आपके लिए अगर है काम के हैं तो उन्हें ही आप यूज़ कीजिए, अन्यथा कोई ज़रूरत नहीं है। तो फिलहाल इस वीडियो को करते हैं क्लोज।
तो फ्रेंड्स देखा आपने, इस तरीके से आप अपने वीडियोस पर जो चल रहा ट्रैफिक, इसे बोल सकते हैं आप कि आपके वीडियोस पर कौन कौन लोग ज़्यादा आ रहे हैं, किन किन लोग जिन्होंने ज़्यादा विजिट किया है, मेल पर्सन कितने, फीमेल और चाइल्ड कितने, सभी आपको शो इस तरीके से कर देता है। तो आप आगे की वीडियो जो बनाते हैं उसे ये ध्यान में रखकर बनाया जाए कि यार इसे अगर चाइल्ड कम से कम देखना पसंद करे ताकि हमारा जो चैनल है वो not made for kids के अंतर्गत आए, इससे हमारे चैनल को कोई नुकसान ना हो, क्योंकि not made for kids के अंतर्गत आपका चैनल आता है तो आप अच्छा खासा यूट्यूब से अर्न कर सकते हैं, इससे आपका रेवेन्यू बढ़ेगा। अगर मेड फॉर किड्स के अंतर्गत आता है तो मैंने पहले आपको बता ही दिया है कि इस तरीके की आपके साथ परेशानी हो सकती है, एड्स कम होंगे, एंड स्क्रीन का उपयोग नहीं कर सकते, कार्ड आप लगा नहीं सकते, ठीक है। इस तरीके की आपको परेशानी आगे झेलनी पड़ सकती है, जनवरी से लागू हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से अपने जो यूट्यूब चैनल है वहाँ जाकर आप चेक कीजिए और ज़्यादातर वीडियो कुछ ऐसे बनाएं ताकि आपको जो वीडियो है वहाँ पर आपको ये बताना ना पड़े कि आपकी वीडियो पर चाइल्ड ज़्यादा आते हैं। आप not made for kids option को बिल्कुल आसानी से सिलेक्ट कर सकते हैं, इसमें किसी भी तरह की आपको आगे दिक्कत नहीं होगी। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।